हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे 24 फरवरी 2023 का करंट अफेयर्स। तो आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है हमारा, पर्वतारोही और वैज्ञानिकों की एक टीम ने माउंट एवरेस्ट के ऊपर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है। इसकी ऊंचाई क्या है? तो ये 8810 मीटर की ऊंचाई है, जो विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अनुसार पर्वतारोही और वैज्ञानिकों की टीम ने 8810 मीटर की ऊंचाई पर एवरेस्ट के शिखर से उनचालीस मीटर नीचे ही विश्व का सबसे ऊंचा मौसम मौसम स्टेशन स्थापित किया है। दूसरा प्रश्न है हमारा, किस देश ने हाल ही में अपने रचनात्मक क्षेत्र को भारत के सांस्कृतिक उद्योग के साथ काम करने में मदद करने के लिए पहली मैत्रिक साझेदारी शुरू की है? तो ये शुरू किया ऑस्ट्रेलिया ने। भारत में रचनात्मक क्षेत्र में सांस्कृतिक उद्योग के साथ बढ़ावा देने के लिए समझौता किया है। तो ऑस्ट्रेलिया के बारे में देख लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं एंथनी एल्बनीज हैं। तो 21 फरवरी 2023 को ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने भारत के सांस्कृतिक उद्योगों के साथ अपने रचनात्मक क्षेत्र क्षेत्र के काम में मदद करने के लिए मैत्रिक साझेदारी की शुरुआत किया है। तो आगे बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न हमारा, हाल ही में असम के राज्यपाल के रूप में किसने शपथ लिया? तो असम के राज्यपाल के रूप में गुलाब चंद कटारिया ने शपथ लिया। तो असम के राज्यपाल के रूप में शपथ लिए हैं गुलाब चंद कटारिया। इससे पहले यहाँ के यहाँ के राज्यपाल थे जगदीश मुखी। तो असम के बारे में देखते हैं। असम की राजधानी दिसपुर है और यहाँ के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा हैं और यहाँ के जो राज्यपाल नए बने हैं गुलाब चंद कटारिया हैं और इससे पहले यहाँ के राज्यपाल थे जग जगदीश मुखी। तो भारतीय जनता पार्टी के एक वरिष्ठ नेता और राजस्थान विधानसभा के में विपक्ष के नेता नेता थे यह और राजस्थान में आठ बार के विधायक थे। आगे बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न है हमारा, दो हाल ही में 2023 में अर्जेंटीना ओपन किसने जीता है? तो अर्जेंटीना ओपन 2023 जीता है कार्लोस अल्काराज ने, जो विश्व के नंबर दो के खिलाड़ी हैं। उन्होंने फाइनल में कैमरून नॉरी को हराकर फरवरी 2023 में अर्जेंटीना ओपन का खिताब जीता है। तो ये पूछा जा सकता है अर्जेंटीना ओपन के खिताब किसने जीता है? तो कार्लोस अल्काराज ने जीता है। आगे बढ़ते हैं। हमारा पांचवा प्रश्न है कि हाल ही 22 फरवरी 2023 को तीन दिवसीय बाजरा महोत्सव कहाँ शुरू हुआ था? बाजरा महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? मुंबई में हुआ है। और 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स भी घोषित किया गया है। तो 2023 का बाजरा महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? मुंबई में। और 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट भी घोषित किया जा रहा है। इस इस महोत्सव का आयोजन किसके तहत किया जा रहा है? विपणन विपणन विभाग के द्वारा किया जा रहा है। आगे आगे बढ़ते हैं। छठा प्रश्न हमारा, किस देश ने घोषणा की है कि रूस न्यू स्टार्ट ट्रीटी में अपनी भागीदारी को निलंबित कर रहा है, जो संयुक्त राज्य के संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ हुआ था? तो यूएसए ने यूएसए ने अपने जो उसके रूस के साथ जो अपना न्यू स्टार्ट ट्रीटी किया था उसे रसिया ने रद्द कर दिया। तो न्यू स्टार्ट ट्रीटी क्या है ये देख लेते हैं। न्यू स्टार्ट ट्रीटी क्या है? ये आर्म रिडक्शन ट्रीटी है, जो arm reduction arm reduction treaty है जो परमाणु हथियारों को संख्या को कम करने के लिए बनाया गया था। ये 2010 में साइन हुआ था और लागू हुआ था दो हज़ार दो हज़ार ग्यारह में। ये 2021 तक के लिए वैध था और इसे पाँच पाँच साल बढ़ाकर 2026 तक के लिए कर दिया है। तो इसे क्या है कि रसिया ने रसिया के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने इसे रद्द कर दिया है चौबीस फरवरी को। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग।
ये न्यू स्टार्ट ट्रीटी क्या है? इसमें क्या है, नई सामरिक जो strategic strategic arm reduction treaty है जो 2010 में साइन हुआ था। इसमें 1550 ऑपरेशनल बारहेड को कम करने के लिए, सीमित करने के लिए लागू किया गया था दोनों देशों के बीच, यूएसए और रसिया के बीच। आगे बढ़ते हैं, कौन संयुक्त राज्य अमेरिका में जाति के आधार पर भेदभाव को स्पष्ट रूप से प्रतिबंधित करने वाला पहला शहर बन गया है? तो अपना जाति के आधार पर भेदभाव को प्रतिबंध करने वाला पहला शहर सियाटल बन गया, जो वाशिंगटन राज्य की राजधानी है, जो जातिगत भेदभाव को बैन कर दिया। तो जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें। आगे बढ़ते हैं हम लोग कि किस देश ने पहली बार देश में समलैंगिक जोड़ों के अधिकारों को मान्यता दी है? तो ये साउथ कोरिया हुआ है जो समलैंगिक जोड़ों को मान्यता दिया है। तो अदालत ने फैसला सुनाया कि देश के समलैंगिक जोड़ों के पास राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा सेवा के तहत विषमलैंगिक जोड़ों की तरह ही वैवाहिक कवरेज का हक होगा और इसे सियोल उच्च न्यायालय ने 21 फरवरी 2023 को फैसला सुनाया है। तो पहली बार देश में समलैंगिक जोड़ों का अधिकारों की मान्यता कहाँ दिया गया है? साउथ कोरिया में दिया गया है। तो साउथ कोरिया की राजधानी सियोल है और यहाँ की करेंसी वॉन है। आगे बढ़ते हैं, वैज्ञानिकों ने किस संस्थान में गेहूं की किस्म विकसित किया जो गर्मी को मात दे सकती है, जो गर्मी को कम करते हुए अपने उत्पादकता को बढ़ा सकती है? तो ये भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आईसीआर के द्वारा विकसित किया गया है गेहूं की एक एक किस्म। तो हम लोग आईसीआर के बारे में देख लेते हैं। आईसीआर की स्थापना हुई थी 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को। इसका मोटो है agri search with a human touch. तो इसके जो प्रेसिडेंट हैं कौन है? हिमांशु पाठक है। तो आईसीआर की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनतीस में। अभी इसके डायरेक्टर हिमांशु पाठक हैं। ये मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के तहत आता है और इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में। तो आईसीआर की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, डायरेक्टर हिमांशु पाठक है, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। आगे बढ़ते हैं, महत्वपूर्ण और उभरते हुए प्रौद्योगिकी के लिए आईसीईटी को कभी-कभी समाचारों में भारत और किस देश के बीच आयोजित वार्ता के संदर्भ में देखा जाता है? तो आईसीईटी है जो भारत और यूएसए का पहल है। तो इसमें क्या होता है कि भारत अपने उभरती प्रौद्योगिकियों के दोनों देशों ने अपने संबंधों पर बढ़ावा देने के लिए ये आईसीईटी चालू किया है। आगे हम लोग वन लाइनर करंट अफेयर्स देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट है। तो जादुई पिटारा क्या है? तीन से आठ वर्ष की आयु के बच्चों के लिए खेल आधारित शिक्षण संस्थान जादुई पिटारा उपयोग करने की आवश्यकता होगी। तो खेल आधारित शिक्षण संस्थान विकसित किया गया है, उसके लिए एक जादुई पिटारा लॉन्च किया गया है। क्षेत्रीय भाषा मलयालम में फैसला प्रकाशित करने वाला पहला हाईकोर्ट कौन बन गया है? तो ये केरला केरला हाईकोर्ट पहला बन गया है जो क्षेत्रीय भाषा मलयालम में अपना फैसला सुनाया। तो केरला की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन है, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान है और क्षेत्रीय भाषा मलयालम में फैसला प्रकाशित करने वाला पहला हाईकोर्ट कौन सा है? केरल है। भारत और सेशल्स ने समुद्री सुरक्षा सहित प्रमुख क्षेत्रों में व्हाइट शिपिंग जानकारी साझा करने के लिए छह समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। आगे बढ़ते हैं, Modi shaping a global order in flux book किसके द्वारा लिखा गया है? तो विदेश मंत्री जयशंकर के द्वारा लिखा गया है। Modi shaping a global order in flux book written by foreign minister Jaishankar Prasad. आगे है हमारा कि चेंगलपट्टू में भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट लॉन्च किया गया। तो निजी कंपनियों द्वारा भारत के पहले हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट को तमिलनाडु के चेंगलपट्टी जिले के पट्टीपुलम गांव के सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। तो ये पूछा जा सकता है भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट लॉन्च कहाँ से किया गया? चेंगलपट्टू तमिलनाडु से लॉन्च किया गया है। आगे जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला अमेरिका का कौन सा शहर पहला बन गया? तो सियाटल पहला शहर बन गया है अमेरिका का, जहाँ पे जातिगत भेदभाव को बैन कर दिया गया है।
आगे हम लोग देखते हैं ब्रिटेन दुनिया के छठे सबसे इक्विटी शेयर बाजार के रूप में भारत से आगे निकल गया है। तो अडानी के शेयरों में गिरावट के कारण भारत के जो इक्विटी शेयर बाजार में रैंक छठे नंबर पे आ गया है। पहले नंबर पे कौन है? यूएसए है। आगे देखते हैं राजीव रघुवंशी को भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया। तो ड्रग कंट्रोलर जनरल के इंडिया के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया? राजीव रघुवंशी के। अगला है हमारा भारत का पहला वर्चुअल शॉपिंग ऐप, भारत का पहला वर्चुअल शॉपिंग ऐप क्या है? मोमेंटम टू पॉइंट जीरो जीरो, इसके डीएमआरसी के द्वारा बनाया गया है। तो डीएमआरसी शुरू करने जा रहा है पहला वर्चुअल शॉपिंग ऐप, इसका नाम क्या है? मोमेंटम टू पॉइंट जीरो। अब हम लोग फरवरी मंथ का देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डे कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। तो एक फरवरी को भारतीय तटरक्षक डे मनाया जाता है। एक फरवरी को हमेशा भारतीय भारतीय तटरक्षक डे मनाया जाता है। दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। चार फरवरी को श्रीलंका का स्वतंत्रता दिवस है और चार फरवरी को ही विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। और ग्यारह फरवरी को समर्पण दिवस मनाया जाता है पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जयंती पे। और आठ फरवरी को सुरक्षित इंटरनेट दिवस मनाया जाता है। दस फरवरी को विश्व दलहन दिवस और ग्यारह फरवरी को विश्व यूनानी दिवस। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि एक फरवरी को कोस्ट गार्ड डे है, दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे है, चार फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे है और दस फरवरी को ये इंपॉर्टेंट है कि विश्व दलहन दिवस मनाया जाता है और ग्यारह फरवरी को विश्व यूनानी दिवस और ग्यारह फरवरी को ही समर्पण दिवस मनाया जाता है जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्मदिन पर मनाया जाता है। आगे हमारा बारह फरवरी को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस है और तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस है और तेरह फरवरी को ही विश्व रेडियो दिवस भी है। और उन्नीस फरवरी को मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस, मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस है उन्नीस फरवरी को और चौदह फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस है। बीस फरवरी को है विश्व सामाजिक न्याय दिवस। तो इसमें इंपॉर्टेंट देख लेते हैं कि राष्ट्रीय महिला दिवस है तेरह फरवरी को और मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस है उन्नीस फरवरी को और बीस फरवरी को है विश्व सामाजिक न्याय दिवस। आगे है इक्कीस फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस है, इक्कीस फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस है और चौबीस फरवरी के केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस है। सत्ताईस फरवरी को है राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस है सत्ताईस फरवरी को और अट्ठाईस फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है। ये हमारा फरवरी फरवरी का इंपॉर्टेंट डे था कि ये पूरे एक फरवरी से लेकर अट्ठाईस फरवरी के बीच का था। तो ये हमारा आज का चौबीस फरवरी का करंट अफेयर्स है। तो जो भी चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लें। Thank you everyone.